The ultimate sports में आप सभी को अभिषेक सरकार का नमस्कार। तो दोस्तों ICC T twenty world cup start हो चुका है, वार्म अप मैचेस चल रहे हैं और क्वालिफाइंग मैचेस भी चल रहे हैं। चार टीमें, चार जो लोअर रैंक की टीम्स है वो कंपटीशन कर रही है वर्ल्ड कप के मेन लीग में खेलने के लिए। पर दोस्तों सबसे बड़ा मुकाबला 24 तारीख को होने वाला है। 24 अक्टूबर को इंडिया और पाकिस्तान भिड़ने वाले हैं। इंडिया पाकिस्तान का हाई वोल्टेज मैच होने वाला है। तो आज के वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि इंडिया पाकिस्तान के बीच इससे पहले पांच मैचेस हुए हैं T20 world cup में और पांचों के पांचों मैचेस की क्या कहानी रही है, क्या रिजल्ट रहा है और क्या स्टोरी है इनके इंडिया पाकिस्तान के मैच के बीच की, ये पांचों मैच के बीच की, ये सब मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो ये वीडियो एंड तक देखिए क्योंकि इंडिया पाकिस्तान की स्टोरीज़ बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग होती है और मैं जानता हूँ आपको सुनना है ये, आपको सुनना पसंद है ये, तो ज़रूर देखिए एंड तक। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इंडिया और पाकिस्तान के बीच T20 world cup में पहला मुकाबला खेला गया 14 सितंबर 2007 में। उस वर्ल्ड कप में इंडिया और पाकिस्तान सेम ग्रुप में थे। इंडिया पाकिस्तान का मैच हुआ। पहले बल्लेबाजी की भारत ने, भारत ने 141 रन बनाए, पाकिस्तान ने भी 141 रन बनाए। मैच हो गया ड्रॉ। पर उस समय ड्रॉ मैच का जो निर्णय है वो सुपर ओवर से नहीं आता था, बल्कि एक पेनल्टी शूटआउट टाइप खेला जाता था। जैसे कि फुटबॉल में पेनल्टी शूटआउट होता है, वैसे ही क्रिकेट में भी, टी ट्वेंटी में भी ऐसा रूल था कि पांच मौके मिलेंगे आपको विकेट में हिट करने के लिए। जैसे कि एक बॉलर बॉलिंग करते हुए पूरा आता है, वैसे ही बॉलिंग कराएगा और विकेट में बॉल हिट करना पड़ेगा। पांच मौके मिलेंगे, पांच अलग-अलग खिलाड़ी बॉलिंग कराएंगे और विकेट में मारना होगा। जो सबसे ज़्यादा बार मार पाएगा विकेट में वो जीत जाएगा। इंडिया के पहले तीन बॉलर्स ने, वीरेंद्र सहवाग, हरभजन सिंह और रॉबिन उथप्पा, तीनों ने ही विकेट पे गेंद मार दिया, पर पाकिस्तान का एक भी खिलाड़ी विकेट पे नहीं मार पाया। इसलिए तीन गेंद के बाद ही मैच खत्म कर दिया गया और इंडिया को विनर डिक्लेयर कर दिया गया, जैसे कि फुटबॉल के पेनल्टी शूटआउट में होता है। इंडिया और पाकिस्तान के बीच दूसरा T20 world cup match उसी वर्ल्ड कप में खेला गया 24 सितंबर 2007 को। ग्रुप स्टेज से निकल के इंडिया पाकिस्तान दोनों ही फाइनल तक पहुंचे और फाइनल में एक धमाकेदार मुकाबला हुआ। भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 157 रन बनाए। गौतम गंभीर ने अहम 75 रनों की पारी खेली, पर पाकिस्तान की जब बैटिंग आई, पाकिस्तान ने जल्दी ही 6 विकेट खो दिए और आखिरी उम्मीद थी मिसबाह उल हक से। मिसबाह उल हक ने शानदार पारी खेली और आखिरी ओवर में पाकिस्तान को जीत के लिए 13 रन चाहिए थे। अभी के टाइम पे अगर आखिरी ओवर पे किसी को 13 रन चाहिए और मिसबाह उल हक जैसे शानदार बल्लेबाज खेल रहे हो तो उस टीम की जीत पक्की थी। महेंद्र सिंह धोनी भारत के कप्तान ने आखिरी ओवर दिया जोगिंदर शर्मा को। जोगिंदर शर्मा इनएक्सपीरियंस बॉलर, ज़्यादा किसी ने नाम नहीं सुना था। जोगिंदर शर्मा को उन्होंने बॉलिंग थमाई और कहा कि जाओ आखिरी ओवर डालो, और सामने थे मिसबाह उल हक। मिसबाह उल हक ने पहले अच्छा खेला, कुछ बॉल अच्छी खेली, दो तीन बॉल, पर उनको दो दो गेंद पे पाँच रन चाहिए थे। मिसबाह उल हक गए छक्का मारने, उन्होंने पीछे ऐसे शॉट खेला, बॉल हवा में गई, सारे भारतीयों की सांसें अटक गई, पर जैसे ही बॉल नीचे गिरी तो श्रीशांत ने बॉल को कैच कर लिया और India World Cup जीत गया। इंडिया और पाकिस्तान T20 world cup में थर्ड टाइम भिड़े 2012 30 सितंबर को। कोलंबो में हो रहा था मैच, पर मैच बिल्कुल एक तरफा रहा। पाकिस्तान ने पहले बल्लेबाजी करते हुए सिर्फ 128 रन बनाए। लक्ष्मीपति बालाजी ने शानदार गेंदबाजी की और तीन विकेट लिए। जब इंडिया की बैटिंग आई तो विराट कोहली ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए आसानी से भारत को मैच जिता दिया। विराट कोहली ने 78 रन की पारी खेली। चौथी बार इंडिया और पाकिस्तान T20 world cup में भिड़े 2014 में। ढाका में हो रहा था मैच। ये मैच भी इंडिया के लिए बहुत ही आसान रहा। पहले बल्लेबाजी करते हुए पाकिस्तान ने सिर्फ 130 रन बनाए। अमित मिश्रा ने शानदार गेंदबाजी की, 22 रन देके दो विकेट लिए और एक मेडन ओवर भी डाला। इंडिया की बैटिंग आई, फिर से चमके हमारे विराट कोहली। विराट कोहली ने शानदार 36 रनों की पारी खेली और इंडिया को मैच आसानी से, बहुत आसानी से जितवा दिया। इसके बाद पांचवी बार India Pakistan T20 world cup में भिड़ी कोलकाता में 2016 में। इस बार भी पाकिस्तान ने पहले बल्लेबाजी की और फिर से पाकिस्तानी टीम फिसड्डी साबित हुई। पाकिस्तान ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 118 रन बनाए, जो कि इंडिया के लिए बहुत ही आसान लग रहा था, पर मोहम्मद शमी और मोहम्मद आमिर ने शुरुआती झटके दिए भारत को, तीन विकेट उखाड़ लिए, पर फिर से हमारे सुपरमैन विराट कोहली टिक गए। विराट कोहली ने शानदार 55 रनों की पारी खेली और इंडिया को मैच आसानी से जितवा दिया। अब दोस्तों 2021 में छठी बार भारत और पाकिस्तान भिड़ने वाला है। अगर मैं आखिरी तीन मैचों की बात करूं तो तीनों के तीनों मैच इंडिया ने आसानी से जीते हैं, बहुत ही आसानी से जीते हैं। खाली पहले दो मैच में कंपटीशन रहा है, उसके अलावा इंडिया पाकिस्तान का T20 world cup में कोई भी कंपटीशन नहीं है। इंडिया आसानी से जीत रही है और इस बार भी ऐसा ही लग रहा है। इंडिया की टीम बहुत बेहतरीन है, पाकिस्तान से तो बहुत ज़्यादा अच्छी दिख रही है इंडिया की टीम। तो इस बार भी छठी बार भी उम्मीद कर रहा हूँ कि भारत की टीम पाकिस्तान को मौका नहीं देने वाली है। इस पे दोस्तों आपकी क्या राय है, इंडिया जीतेगी या पाकिस्तान? कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और ऐसे वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। जय हिंद।